हेलो स्टूडेंट, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Study with Ritesh में। तो दोस्तों, इन दिनों काफ़ी विद्यार्थियों का एक ही क्वेश्चन है कि सर इस बार यानी paramedical 2021 में जीएनएम कोर्स के लिए हमको कितना मार्क्स तक लाना होगा जिससे हमको एक अच्छा सा कॉलेज मिल जाए, है ना। काफ़ी स्टूडेंट का पूछना है कि सर जीएनएम और एएनएम कोर्स को लेने के लिए जो है एग्जाम्स में कितना मार्क्स तक लाना होता है। तो चलिए बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली जानकारी दूंगा कि यदि आप यूआर कैटेगरी से हो तो कितना मार्क्स तक लाना होगा, यदि SC, ST, OBC, RCG, EBC, मतलब किस कैटेगरी से आप कितना मार्क्स लाओगे जिससे आपको एक बढ़िया अच्छा खासा कॉलेज मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग इस चैनल पर नए हो, पहली बार हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एएनएम कोर्स के बारे में, है ना। तो यदि आपको एएनएम कोर्स लेना है और किसी अच्छे कॉलेज में लेना है तो इस बार यानी paramedical 2021 में आपको इतना मार्क्स तक लाना होगा। तो बच्चों, यदि आप लोग यूआर कैटेगरी से आते हो तो आपको 200 प्लस मार्क्स जो है लाना होगा। यदि आप ओबीसी कैटेगरी में आते हो तो 190 प्लस लाना होगा बढ़िया कॉलेज में, यानी पटना, मतलब पटना जैसे कॉलेज में अगर आप लोग चाहते हो कि एडमिशन हो जाए तो आपको यूआर कैटेगरी से 200 प्लस, ओबीसी कैटेगरी से 190 प्लस, ईबीसी कैटेगरी से 180 प्लस, एससी से 170 प्लस, एसटी कैटेगरी से 165 प्लस और आरसीजी यानी रिजर्व कैटेगरी गर्ल से 180 प्लस आपको लाना होगा। उसके बाद जो है आपको एएनएम कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। वैसे अगर आप कम भी लेकर आते हो, मान लो 180 से 190 के बीच में भी मार्क्स लेकर आते हो और आपका यूआर कैटेगरी है तो मिल जाएगा, चांसेस काफ़ी है, मिल जाएगा। लेकिन वही है, आपको मतलब दूसरे कॉलेज में मिलेगा, पटना जैसे कॉलेज में नहीं मिलेगा, ठीक है। हाँ, तो चलिए बच्चों, अब, अब हम लोग बात करेंगे जीएनएम कोर्स के लिए जो है कितना मार्क्स तक लाना होता है। तो चलिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, इस बार जो है paramedical 2021 में जीएनएम कोर्स के लिए जो है आपको कितना मार्क्स लाना होगा। तो बच्चों, यदि आप यूआर कैटेगरी से हो, यूआर कैटेगरी में आते हो, जनरल में आते हो, तो आपको 240 प्लस लेकर आना होगा, तभी आपको पटना में पीएमसीएच या एनएमसीएच जैसा कॉलेज मिलेगा, ठीक है। और बात करेंगे ओबीसी कैटेगरी में, यदि आप लोग का 230 प्लस हो तो ही जो है आपको बेस्ट कॉलेज मिलेगा। ईबीसी कैटेगरी से यदि आपको 220 प्लस भी लेकर आते हो तो मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर मैं जो मार्क्स बता रहा हूँ ना आपको बेस्ट कॉलेज के लिए बता रहा हूँ, लाइक पटना में लेना होगा पीएमसीएच, एनएमसीएच, तो उसमें अगर आप मान लीजिए यूआर कैटेगरी से देखिए 220, 230 भी लाते हो ना तो यहाँ मिल जाएगा, पूरी तरह से संभावना है। लेकिन यहाँ पर मैं बेस्ट कॉलेज की बात कर रहा हूँ, तो आप लोग टारगेट करके चलिएगा कि हाँ मुझे, मैं यूआर कैटेगरी में हूँ तो मुझे इतना मार्क्स प्लस जो है लाना ही है किसी भी कीमत पे, उसी लेवल का आप मेहनत भी कीजिए, ठीक है। देखिए बता दूँ आप लोग को कि इस बार यानी बीस में जो है जिनका मार्क्स 200 भी है ना 200 you are category से, उनको भी जीएनएम मिला है, ठीक है। तो अब ये मत सोचिएगा कि मतलब मिला है, देखिए वही है कि आपको आपका मनपसंद कॉलेज नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हो कि आपके मनपसंद कॉलेज में आपका एडमिशन हो तो उसके लिए जो है आपको रैंक थोड़ा अच्छा खासा लाना होगा। तो यदि आप you are category से 240 लाते हो तो आपको यहाँ एक बेस्ट कॉलेज मिलेगा, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी से 230 लाना होगा तभी जाकर अच्छा कॉलेज मिलेगा। ईबीसी कैटेगरी से 220 प्लस, एससी से 220, 200 प्लस और एसटी से 190 प्लस और आरसीजी से 220 प्लस, ठीक है, मार्क्स लाना होगा। तो बच्चों वैसे बता दूं मैं कि कॉलेज तो सभी अच्छे होते हैं, बट एक होता है ना कि हाँ हमको पटना से करना है, थोड़ा सा अच्छा लगता है क्योंकि पटना में सुविधा बहुत ज़्यादा है, हॉस्टल वॉस्टल सब चीज़ अच्छा रहता है, है ना। और बात करेंगे अदर डिस्ट्रिक्ट का तो मतलब काफ़ी बच्चे कंप्लेन करते हैं कि सर जैसे मुझे S K M C H मिला है तो वहाँ का हॉस्टल ठीक नहीं है, तो वहाँ का मतलब पढ़ाई नहीं होता है रेगुलर, ये वो। लेकिन पटना में ऐसा कुछ भी बात नहीं है, वहाँ पर हर एक चीज़ जो है बहुत अच्छे से होता है। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा, अच्छा मतलब अगर आप लोग अच्छा कॉलेज चाहते हो तो आपको अच्छा यहाँ पे मार्क्स लाना होगा, अच्छा मार्क्स आएगा तो अच्छा रैंक आएगा और उसके बाद जो है आपको बेस्ट कॉलेज मिल जाएगा। तो तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना। चलिए बाय बाय।